आज हम लोग संख्याओं को सबदों में लिखना सीखेंगे तो इसके लिए हम एक बड़ी सी संख्या लेते हैं देखने में ये बहुत बड़ी लग रहे हैं लिकिन जब आप लोग ध्यान से मेरी बात सुनेंगे तो इस संख्या को बहुत आसानी से आप लोग शब्दों में लिख लेंगे तो चलिए शुरू करते हैं इस संख्या में हम लोग यहां से लिखना शुरू करेंगे एकाई, दहाई, सैकडा, हजार, दस हजार, लाक, दस लाक, करोड और दस करोड अब इदर से देखते हैं, यह एकाई है और यह दहाई है तो यह दोनों एक घर में रहते हैं इसके बाद में भी ई निकल ला है, इसके बाद में भी ई निकल ला है तो इनका हम घर बना देते हैं, यह इनका हमने घर बना दिया इसके बाद आता है सैकड़ा ये अपने घर में अकेला रहता है इसके घर में कोई भी नहीं है तो हम इसका घर भी बना देते हैं इसके बाद आता है हजार और दस हजार ये दोनों एक जैसे हैं ये हजार है और ये हजार है तो ये हमने बना दिया हजार का घर इसके बाद है लाख और दस लाख ये भी दोनों एक जैसे हैं तो ये हमने बना दिया लाख का घर इसके बाद है करोड और दस करोड ये दोनों एक जैसे हैं तो इनका भी एक घर बना देते हैं ये बन गया करोड का घर अब हम क्या करेंगे? अभी हमने दाहिनी तरफ से घर बनाना सुरू किया था अब हम बाई तरफ से इसको शब्दों में लिखना सुरू करेंगे कैसे? ये करोड का घर है इसमें कौन-कौन बैठा है? दो और पाँच 2 और 5 कितना होता है 25 करोड का घर है तो हम लिख देंगे यहाँ पर 25 करोड इसके बाद हम चलेंगे लाख के घर में यहाँ पर देखेंगे 1 बैठा है और 3 बैठा है 1 और 3 कितना होता है 13 लाख का घर है तो हम लिख देंगे 13 लाख इसके बाद 1000 का घर आ गया हजार के घर में एक है और जीरो है एक और जीरो होता है दस तो यह हो गया दस हजार यहां लिख देंगे दस हजार इसके बाद धर आया सैकडा का इसमें आठ है तो इसको हम क्या लिखेंगे आठ सैकडा नहीं लिखेंगे इसको हम लिखेंगे आठ सो इसके बाद घर आया एकाई और दहाई का इसमें एक है और दो है एक और दो कितना होता है बार है तो यहाँ लिखनेगे हम बार है इस प्रकार बच्चों यह संख्या हो गई पचीस करोर तेरह लाग दस हजार आठ सो बार है अब एक और एक्जामपल लेते है यह हमने एक संख्या और लिख ली तीन, दो, जीरो, छै, नौ, जीरो, जीरो, पाँच, और दो इसमें भी वही काम करेंगे दाही तरब से घर बनाना सुरू करेंगे तो पहले एकाई दाही लिख लेते हैं इकाई, दाही, सेकड़ा, हजार, दस हजार, लाक, दस लाक, करोड और दस करोड अब घर बनाएंगे इकाई और दाही का एक घर होता है इनका हमने घर बना दिया यह सेकड़ा अकेला रहता है इसका भी एक घर बना दिया हजार और दस हजार ये दोनों एक घर में रहते हैं इनका घर बन गया लाख और दस लाख दोनों एक घर में रहते हैं तो इनका भी एक घर बन गया करोड और दस करोड ये दोनों एक घर में रहते हैं तो इनका भी घर हमें बना दिया अब हम क्या करेंगे बाई तरफ से इसको शब्दों में लिखना सुरू करेंगे करोड के घर में तीन और दो बैठें तीन और दो होता है बत्तीस तो बत्तीस करोड हम यहाँ पर लिख देंगे इसके बाद हम लोग चलेंगे लाख के घर में लाख के घर में जीरो है और छे है तो इसको हम 6 मानेंगे क्योंकि 0 पहले लिखा है और 6 बाद में लिखा है अगर ये 6 पहले लिखा होता ये 0 बाद में लिखा होता तो हम इसको 60 मानें लेकिन 0 पहले लिखा है तो इसको हम 6 मानेंगे और लाख का घर है ये तो लिखते हैंगे 6 लाख इसके बाद हम लोग चलते हैं हजार के घर में नौ और जीरो होता है नबबे तो हो गया ये नबबे हजार इसके बाद शैकड़ा सैकड़ा के घर में जीरो बैठा है तो अगर किसी घर में जीरो होता है एवल जीरो तो उसको हम लोग नहीं लिखते हैं यहां पर 0 से एकड़ा नहीं लिखेंगे या 0-100 नहीं लिखेंगे इसको हम बिल्कुल छोड़ देंगे सीधे चलेंगे हम लोग 1 और 10 के घाने यहां पर 5 और 2 बैठे हैं 5 और 2 होता है 52 तो इसको लिखनेंगे हम 52 इस प्रकार ये संख्या कितनी हुई 32 तरोड 6,90,52 बच्चो तो आपने संख्याओं को सब्दों में लिखना सीख लिया अब आपको भी अभ्यास करना है क्योंकि गड़िक में जब तक आप अभ्यास नहीं करेंगे तब तक आप सीख नहीं पाएंगे तो अभ्यास के लिए मैं यहां पर कुछ संख्याइं आपको दे रहा हूं इन संख अगले वीडियो में हम लोग जानेंगे कि संख्याओं को अंको में कैसे लिखा जाता है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना टेक केर बाई बाई झाले वीडियो अगर जानेंगे कि संख्याओं को अंको में लुट जरूर करना